सुल्तानपुर में प्रधान प्रत्यासी की लाठी डंडों से पीट-पीट कर हत्या आरोपियों को अब तक नहीं पकड़ सकी पुलिस शौक को पोस्ट मार्टम के लिए भेज दिया गया है जिले में तीन दिन बाद 19 सप्रेल को मतलान होना है पड़ोसी गाउं में बिवाद में हमला 14 अनच्षित्र के फर्मा पुनिवासी अमर्दियो गौतम पंचाच चुनाओं में प्रधानपत के प्रत्यासी थे गुरुवार रात में पड़ोस के मुनिपूर गाउं में पहुचे थे आरोप है कि वहां उनका राजिंद्र वर्मा से बाद शित्के दरान बाद विवाद बढ़ गया राजिंद्र वर्मा और उनके परिवार वालों ने अमर्दियो गौतम के ओपर लाटी डंडो से हमला कर दिया है इस हमले में उनकी मौत हो गई फिलाल ग्रामनों की सूचना पर पोलिस सतकाल मौके पर पहुची लहलुहान हालत में अमर्दियो गौतम को जिलास बताल पहुचाया गया अस्पताल में डॉक्टरों ने उन्हें अमर्द गोशित कर दिया कोतवाल किश्र मोहन सिंग ने बताया कि गुर्वार रात को मामली का हासुनी में प्रदान प्रत्यासी अमर्दियो गौतम को बुरे तरह मारा पिटा गया इसमें अमर्दियो गौतम की मौत हो गई मामले में अविप्तों के खिलाब कारवाई कीजा रही है तीवी इंडिया एटी निच सुल्तान पुष्वे शंबादाता दीपसुकला की खास्तपोर दीती राग ठाना चाहरा छेतर में दो पक्षों में आपसी मार पीट हुई जिसमें अमर्दियो गौतम उत्र राम अवद निवासी फर्मापुर की सरमें डंडे की चोट के कारण इलाज के द्वारान दुखो गए प्रारंभिक जानकारी के अंसार ये बाद प्रकास में आई है कि अमर्दियो गौतम राम गंज बाजार से खरीदारी करके लोट रहे थे तो वहां रास्ते में दूसरे पक्ष के शिवरवन बर्मा के लड़के राजन बर्मा की त्यारी द्वारा उनके साथ चीना जप्ती की गई जिस बात का उलाणा लेकर अमर्दियो गौतम और उनके चाचा सीटा राम राजन बर्मा के खर गए थे वहां दोनों पक्षों में पुना लड़ाई होने लगी लड़ाई के दौरान अमर्दियो गौतम की डंडे की चोट सर में लगी जिसमें इलाज के दौरान इंती बर्ति रोगई है इसमें अमर दियो गौतम के परज़नों की कहरीर पर चार लोगो और कुछ अन्य वेक्तिको अग्यार नामजद करते हुए अभियोग पंजिकत किया गया है नामजद आरुपी गण के नाम राजेंद वर्मा, जितेंद वर्मा, वीरेंद वर्मा और जगरनाद वर्मा है यह बात भी जानकारी में आई है कि अमर दियो गौतम पधानपत के पत्यासी थे लेकिन वर्तवान गठना का पधानी के जुनाओं की रंजिस को लेकर कोई बात होना नहीं पाया गया है